Hey guys, welcome back to my channel Resu Monu vlog में। तो गाइस देखिए, मैं आज काम स्टार्ट कर रही हूँ कपड़ा धोने से आ, क्योंकि कपड़ा मेरा बहुत सारा था। तो सबसे पहले मैं सोची कि कपड़ा ही धोती हूँ, क्योंकि बाबू का पेंट वगैरह है उसको मतलब सुखाना है, क्योंकि पैंट उसका ना नहीं है, दो एक दो ठो ही है, बाकी नहीं है, तो धो देती हूँ, सुखा दूँगी तो फिर ठीक रहेगा करके। तो आज मैं ना कपड़ा ही धो रही हूँ सुबह से ही, सुबह से मेरा पहला काम वही है। और, और बाबू क्या है सुसु वगैरह करके ना, अभी ठंडी का टाइम है तो बहुत पैंट गंदा करता है, तो मैं क्या है उसको डायपर वगैरह पहनाती नहीं हूँ, अब बड़ा भी हो गया है, और मैं छोटे में भी नहीं पहनाती थी उसको डायपर वगैरह, मैं खुद अपना साफ़ कर लेती थी, ज़्यादा ही करता था तो फिर मतलब रात में ही मैं धो लेती थी, फिर उसके बाद फिर सुबह अपना पहना दो, ऐसा रहता था। तुरंत तुरंत दो चार पैंट हुआ तो फिर धो देती थी, फिर कर देती थी, आ, फिर पहना देती थी, ऐसा था मेरा। तो डायपर वगैरह मैं पहनाती नहीं हूँ, और अब तो बड़ा हो गया है तब तो और भी नहीं पहनाऊँगी, अब पहनना पसंद नहीं है उसको। तो देखिए गाइस, मेरा कपड़ा एक टब था, वो धीरे धीरे मैं पूरा धो रही हूँ अपने हाथों से। और ठंडी का टाइम है तो हालात तो ख़राब होगा भाई, इसी कारण देखिए पीढ़ा में बैठ के आ, उसको धो रही हूँ। तो काफ़ी मोजा वगैरह भी तो काफ़ी गंदा कर देता है, हो ही जाता है, बच्चे का कपड़ा है तो, और सामने धूल है तो धूल में ज़्यादा खेलता है मेरा बाबू, इस कारण से कपड़ा वगैरह कुछ ज़्यादा ही गंदा हो जाता है मेरा। और बाबू का भी, बाबू का ही ज़्यादातर, मेरा क्या है, मैं तो उतना, मैं थोड़ी ना खेलूँगी। तो ये देखिए मेरा कपड़ा धुल गया है और सबको दो तीन पानी करके धो डाली। अब ये लास्ट है जो रख रही हूँ टेबल सॉरी स्टूल में, क्योंकि अब हो गया है कंप्लीट। कपड़ा निचोड़ रही हूँ अब मैं। और इधर ना दोनों मेरे, मेरा बाबू और मेरे हस्बैंड जो है दोनों सोए हुए हैं उन लोग। तो कपड़ा धोते ना, बाबू जैसे उठ जाता है ना तो कपड़ा धोते मुझे नहीं बनता है, उसको क्या है देखते रहती हूँ क्योंकि इधर उधर भागे ना करके, तो इसके वजह से ना ये सोए हुए हैं साथ में हैं, तो चलो फिर कपड़ा ही धो लेते हैं, उसके बाद अपना दूसरा काम करेंगे करके वही कर रही हूँ मैं।
तो ये देखिए मेरा कपड़ा पूरा धुल गया है। अब मैं ले जा रही हूँ उसको सुखाने के लिए। अब सुखाना भी तो ज़रूरी है ना, जल्दी से सुखा दूँगी तो जल्दी फिर सूख जाएगा। तो देखिए गाइस पूरा कपड़ा मैं सुखा रही हूँ धीरे धीरे अपना। और धूप में आई हूँ ना, बहुत मस्त लग रहा है धूप। ठंडी वाला धूप ना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन हाँ थोड़ा लेट होता है, उसके बाद थोड़ा सा ज़्यादा ही लग जाता है। लेकिन सुबह सुबह का जो धूप रहता है ना, वो बहुत अच्छा लगता है।
तो गाइस देखिए, मेरा कपड़ा पूरा सूख गया है और आज बहुत सारा कपड़ा था, धोने में हालत ख़राब हो गई ठंडी का दिन में तो। और तो देखिए पूरा मैं <coughs> तार में लगा दी हूँ, तो देखिए पूरा कंप्लीट हो गया है। तो अब मैं चलती हूँ नीचे में। <coughs> किचन का काम अभी हुआ नहीं है मेरा। आज क्या है ना, मैं बहुत लेट से उठी हूँ आज, तो मेरा काम ना अभी हुआ नहीं है, तो जाके अभी अब मैं किचन का काम करूँगी। तो अभी चलती हूँ फिर नीचे, बहुत सारा काम है फिर बचा हुआ है अभी।
तो देखिए गाइस आ गई हूँ मैं अब किचन में। दाल को धो रही हूँ, दाल को चढ़ा देती हूँ, चावल को चढ़ा देती हूँ। और गाइस क्या है ना, मेरा बहुत दिन हो गया, हफ्ता दिन ही भी हो गया, खा रही हूँ दवाई वगैरह, लेकिन मेरी तबीयत ना ठीक भी नहीं हो रही है। खांसी मेरे को कुछ ज़्यादा ही आ रहा है, तो इसकी वजह से ना। और रात में जो है ना बाबू बहुत परेशान करता है, रात में सोता ही नहीं है, पता नहीं क्यों। दिन में तो अपना नींद पूरा कर लेता है, बट रात में नहीं सोता है ज़्यादा वो, तो बहुत तंग करता है। तो सोने में मुझे बहुत मतलब लेट हो जाता है, इसी कारण थोड़ा सा ना लेट से ही उठी हूँ, बहुत ज़्यादा लेट से उठी हूँ। हाँ। तो देखिए मैं चावल को भी बैठा देती हूँ, उसको भी तो पानी भर के रख रही हूँ, क्योंकि काफ़ी लेट हो गया था ना आज मुझे, तो गैस में चढ़ा देती हूँ चावल को, दोनों एक साथ कंप्लीट हो जाएगा। और ये देखिए बाबू उठ गया है और ये चले भी गए हैं। तो अब बिस्तर को भी अपना झाड़ लेती हूँ, क्योंकि अब हो तो गया है। और यहाँ पे ना सुसु कर दिया है बाबू चादर में, तो वो सबको ना छत में सुखाने के लिए लेकर जाऊंगी, तो उसको साइड में रख दी हूँ मैं। और ये वाला चादर को भी ना सुखा दूँगी, फिर उसके बाद मैं धो दूँगी। तो देखिए गाइस मैं आ गई हूँ फिर से किचन में, और मेरा चावल जो है ना हो गया है, पक गया है।
तो अब मैं उसको पसा देती हूँ, क्योंकि फिर गीला हो जाएगा, क्योंकि उस दिन का मेरा चावल जो है गीला हो गया था तो आज नहीं होगा बट क्योंकि देख भी रही थी मैं और बहुत खांसी भी आ रहा है मुझे। तो देखिएगा इस मेरा भात हो गया है, पसा डाली हूँ। और बाबू को क्या है मैंने आ, उसकी दादी को दे दी थी तो वो पकड़ी हुई हैं। तो इधर मैं ना जल्दी जल्दी अपना काम फिर करने के लिए आ गई हूँ, क्योंकि वो रो रहा था तो मैं नीचे में ही दे देती हूँ करके नीचे में ही दे दी। खेलेगा तो उतने में भी फिर मेरा काम हो जाएगा करके। तो गाइस देखिए आज मैं सब्ज़ी नहीं बनाई हूँ, ये रात का बचा हुआ है सब्ज़ी, क्योंकि अंडा बनाए थे मेरे हस्बैंड जी इसकी वजह से तो मैं आज सब्ज़ी नहीं बनाई हूँ, उसी को ही खा लिए हैं हम लोग। अब दो जने हैं, उसमें फिर से क्या सब्ज़ी बनाऊँ, तो दो अंडा तो था ही, उसमें ग्रेवी वगैरह भी बढ़िया अच्छे से था, बहुत अच्छा लगा खाने में। तो मैं फिर ना सब्ज़ी नहीं बनाई, मेरे हस्बैंड जी भी बोले थे कि सब्ज़ी मत बनाना, उसमें हम लोग खा लेंगे करके, तो मैं नहीं बनाई थी, तो उसी को ही हम लोग खाए थे। टिफ़िन अपना लेकर गई थी शॉप में, उसी में ही खा लिए थे, हो गया था। बाबू तो दाल भात खाता है तो उसको दाल भात खिला दी। तो देखिए अभी मैं फिर बर्तन धोने में लग गई हूँ, क्योंकि बर्तन धोना भी तो ज़रूरी है, इसके बगैर तो काम काम ख़त्म ही नहीं होगा, क्योंकि बर्तन तो बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो जाया रहता है ना, उसके वजह से। तो हालांकि मेरा बर्तन काफ़ी कम ही रहता है, सुबह का टाइम तो ज़्यादा नहीं रहता है, बट लेकिन धो देती हूँ। तो ये देखिए मेरा बर्तन पूरा धुल रहा है। और यहाँ से खिड़की से ना बाबू के खेलने की आवाज़ आ रही है। कल नया साल है और हालांकि हम लोग कोई प्रोग्राम तो बनाए नहीं है कहीं जाने आने का या कहीं घूमने का, बस ऐसे ही नॉर्मल अपना रोज़ का दिन है वैसे ही होगा। अब देखते हैं कल पता चलेगा अगर कुछ करते हैं तो, बट मेरे ख्याल से तो अभी कुछ प्रोग्राम बना नहीं है। तो अभी देखिए मेरा बर्तन पूरा धुल गया है, कंप्लीट हो गया है। शादी से पहले ना बहुत अच्छे से मनाते थे, न्यू ईयर हो, बर्थडे हो, हर चीज़, लेकिन शादी के बाद ना अब थोड़ा सा मतलब पूरा छूट ही जाता है। अब कई लोगों का तो नहीं होता, बट मेरा तो वैसे ही है, नॉर्मल ही रहता है, कोई स्पेशल डे ऐसा कुछ नहीं है।
तो देखिए गाइस, और अभी मैं लग गई हूँ साफ़ करने के लिए गैस को। तो गैस को मैं साफ़ कर रही हूँ और पूरा जो स्लैब है उसको भी पूरा क्लीन कर देती हूँ, क्योंकि मेरा जो खाना है वो पूरा बन गया है और अब मुझे कुछ बनाना नहीं है। चावल वगैरह भी बना डाली हूँ तो। और उधर से क्या है, मम्मी आवाज़ दे रही थी तो जाऊँगी अभी फिर बाबू को लेने के लिए, क्योंकि वो नहाया अभी नहीं है तो नहला धुला दूँगी फिर उसको। तो अभी मम्मी को बोली हूँ किचन का कर रही हूँ मम्मी करके, तो फिर वो पकड़ी हुई है मम्मी अभी। तो ये हो जाएगा ना, उसके बाद फिर जाऊँगी, फिर बाबू को लेकर आऊँगी, क्योंकि उन लोगों का भी काम रहता है, अपना खेत में काम करते रहते हैं कुछ कुछ काम वो मम्मी पापा लोग अपना सब्जी वगैरह मेथी वगैरह लगाए हुए हैं। तो तो थोड़ा सा बोली थी पकड़ने के लिए, तो पकड़े, फिर पकड़ लेते हैं खैर। और ये देखिए मैं लग गई हूँ किचन किचन का अब झाड़ू लगाने के लिए और बाबू को लेकर आ गई हूँ और वो उधर खेल रहा है। मेरी, मैं ना बहुत ही ज़्यादा मतलब तबीयत मेरा थोड़ा सा एकदम ही ज़्यादा, रात में ना बहुत खांसती हूँ, बहुत ज़्यादा, पता नहीं रात में ही ज़्यादा लगता है एकदम। तो देखिए गाइस, मैं आ गई हूँ अब रूम में और खिड़की के पास में मेरा बाबू जो है वो खेल रहा है, नीचे से आवाज़ दे रहा है, नीचे में आवाज़ दे रहा है, नीचे आंटी है तो। और फटाफट से मैं अपना झाड़ू लगा देती हूँ। तो देखिए अब आ गई हूँ हॉल में झाड़ू लगाने के लिए, क्योंकि ना काफ़ी धूल तो हो ही जाता है, तो लगा देती हूँ फटाफट से इसको भी झाड़ू। और ये जो सोफ़ा का कवर है ना, मुझे धोना है, क्योंकि ना बाबू सुसु वगैरह कर दिया है, तो उसको ना धोने के लिए मैं निकालूँगी, गंदा लगता है। अब एक दो बार तो ठीक है, बाकी हो गया है तो चलो अब उसको भी धो दूँगी। चादर वगैरह को भी धोना है मुझे, धोऊँगी टाइम मिलेगा तो निकालूँगी, टाइम टाइम मिलेगा क्या, निकालना ही पड़ेगा मुझे टाइम।
तो गाइस हो गई हूँ मैं रेडी और अभी मैं जाऊँगी शॉप, क्योंकि पूरा कंप्लीट हो गया है मेरा काम। तो ये देखिए टिफिन वगैरह पैक करके रख ली हूँ, तो चलती हूँ फिर मैं शॉप में। और अभी मेरे को कस्टमर फ़ोन की थी तो वो क्लीन अप के लिए भी आने वाली है।
तो फिर जाके करूँगी। और काफ़ी लेट हो गया था गाइस आज मुझे जल्दी जाना था मुझे, क्योंकि कस्टमर आने वाली थी, लेकिन मुझे बहुत लेट हो गया है तो मैं अभी फिर जल्दी जल, जल्दी से चली जा रही हूँ मैं। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा आपको अच्छी लगे तो। बाय फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।